तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 12 जनवरी 2020 रविवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज का दिन जो है 12 में से 5 राशि वालों के लिए भाग्यशाली रहेगा। वहीं अन्य 7 राशि वालों को आज सितारों का साथ थोड़ा कम मिल पाएगा। तो आज पौष मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि है, रविवार का दिन है। आज का दिन माने 10 घंटा 28 मिनट का। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल सात बज के पंद्रह मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम पाँच बज के तिरयालीस मिनट पर। और आज दिन की शुरुआत पुष्य नक्षत्र से होगी। तो आज रवि पुष्य नाम का शुभ योग है। इस योग में आप कोई भी शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी प्रकार की नई वस्तु की खरीदारी कर सकते हैं। कोई भी नया कार्य इस समय अवधि में आप आरंभ कर सकते हैं। और आज विष्कुंभ एवं प्रीति नाम के दो योग रहेंगे और आज चंद्रमा का संचरण कर्क राशि में होगा। आज का श्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के आठ मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के पचास मिनट तक रहेगा। तो इस शुभ मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या भूमि, भवन, प्रॉपर्टी आदि की खरीदी बिक्री का काम कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ होता है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा सायंकाल चार बज के उन्नीस मिनट से आरंभ होकर के तो शाम पाँच बज के एक मिनट तक रहेगा। तो इस अशुभ समय में आप किसी भी शुभ कार्य का शुभारंभ नहीं करें। और आज राहु काल रहेगा शाम चार बज के पच्चीस मिनट से आरंभ होकर के तो सायंकाल पाँच बज के तिरयालीस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान आप किसी भी प्रकार का लेन देन का काम बिल्कुल नहीं करें। और आज दिशाशूल रहेगा पश्चिम दिशा में। तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नए काम की शुरुआत नहीं करें और पश्चिम दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज रविवार का दिन है। आज का दिन जो है ग्रहों के राजा सूर्य भगवान को समर्पित है। तो जिनके ऊपर भगवान सूर्य देवता की विशेष कृपा होती है या जन्म कुंडली में सूर्य ग्रह जिनके शुभ होता है, उन्हें प्रत्येक कार्य में यश मिलता है, सम्मान की प्राप्ति होती है। तो सूर्य भगवान की आराधना व्यक्ति को राज सुख भी प्रदान करती है।
जिन लोगों को राजनीतिक क्षेत्र में सफलता प्राप्त करना हो, उन्हें भी सूर्य देवता की पूजा आराधना अवश्य ही करना चाहिए। और जिनकी कुंडली में सूर्य ग्रह शुभ स्थानों में होते हैं, जन्म लग्न के केंद्र स्थानों में होते हैं, उन्हें प्रत्येक कार्य में और अपने कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता मिलती रहती है, चाहे शासकीय क्षेत्र हो, राजनीतिक क्षेत्र हो या सामाजिक जीवन हो। व्यक्ति जो भी जहां भी जिस कार्य को करता है उसे वहीं सफलता प्राप्त हो जाती है। तो जिनका सूर्य ग्रह कमजोर हो जाता है, अशुभ स्थानों में होता है, उन्हें सुख सौभाग्य जीवन में प्राप्त नहीं होता है और घर परिवार समाज में भी सम्मान की प्राप्ति नहीं होती है, कार्य में यश भी नहीं मिलता है। इसके अलावा जिनका विवाह नहीं हुआ हो, जो विवाह योग्य हो और विवाह में ज़्यादा ही बाधाएं आती हो, तो उनका भी सूर्य ग्रह कमजोर होता है, तो उन्हें भी सूर्य देवता की पूजा अर्चना या व्रत अवश्य करना चाहिए। तो सूर्य भगवान को प्रसन्न करने के लिए धर्मशास्त्रों के अनुसार कुछ सरल से उपाय हैं, जिन्हें श्रद्धापूर्वक करने से व्यक्ति का जीवन सफल रहता है। तो सबसे पहला उपाय तो इस प्रकार से है कि प्रतिदिन शीघ्र सूर्योदय से पहले उठ करके स्नान करके सूर्योदय के समय सूर्य देवता को एक तांबे के पात्र में जल, गंध, पुष्प, अक्षत लेकर के अर्घ्य चढ़ाना चाहिए और सूर्य देवता के नामों का उच्चारण करना चाहिए। इससे सूर्य देवता की विशेष कृपा सदैव ही बनी रहती है। दूसरा उपाय इस प्रकार से है, रविवार का व्रत करने का महत्व होता है। तो रविवार के व्रत का बहुत ही महत्व है। रविवार का व्रत करने से जीवन में सुख, समृद्धि, सम्मान व स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है, मनोकामना की भी पूर्ति होती है। इस दिन रविवार की व्रत कथा को सुनने से भी मनुष्य की सभी इच्छाएं पूरी हो जाती है। तो रविवार के व्रत में इस प्रकार से आपको नियम धारण करना चाहिए कि व्रत वाले दिन सूर्योदय से पहले शीघ्र उठ करके स्नान कर लेवे, स्वच्छ वस्त्र धारण कर लेवे और अपने घर की पूर्व दिशा में सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर रख करके शुद्ध घी का दीपक आपको जलाना चाहिए और सूर्य भगवान के सामने इस व्रत का आपको संकल्प लेना चाहिए। सूर्य देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेना चाहिए और धूप दीप नैवेद्य अर्पण करें, गुड़ घी अवश्य चढ़ावें और श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारना चाहिए। दोनों हाथों में पुष्प लेकर के पुष्पांजलि उनको अर्पण करना चाहिए और अपनी मनोकामना भी आपको बोलना चाहिए, जिससे सूर्य देवता की विशेष कृपा बनी रहती है। और इस व्रत वाले दिन भी आपको सूर्योदय के समय एक तांबे के पात्र में शुद्ध जल या गंगा जल, गंध, पुष्प, अक्षत लेकर के सूर्य भगवान को अर्घ्य चढ़ाना चाहिए और सूर्य देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। और इस दिन आपको व्रत में एक समय ही भोजन या फलाहार लेना चाहिए, इसमें आपको नमक का प्रयोग नहीं करना चाहिए। और पुनः सायंकाल सूर्यास्त के समय सूर्य देवता के तस्वीर या मूर्ति के पास दीपक जला करके धूप दीप नैवेद्य अर्पण करके पूजन आदि करके आरती उनकी उतारना चाहिए। तो ऐसा करने से सूर्य नारायण भगवान की विशेष कृपा मिलती है, हर जगह सम्मान की प्राप्ति होती है और कार्य में भी यश मिलता है। तो आज जो है शुभ ग्रह योगों का सीधा असर बारह में से पाँच राशि वालों पर अधिक रहेगा। इन पाँच राशियों में आज है वृषभ, कर्क, कन्या, तुला और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य सात राशि वालों को आज सितारों का साथ थोड़ा कम मिल पाएगा। तो आज आपकी जन्म राशि के अनुसार भगवान सूर्य देवता को प्रसन्न करने के लिए कुछ सरल से उपाय आपको हम बताएँगे, जिससे आपको अपने कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी और धन समृद्धि की वृद्धि होगी, जो मनोकामनाएँ होगी आपकी वह शीघ्र भी पूरी हो जाएगी। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह समय आपके लिए अच्छा साबित हो सकेगा। आपको अचानक से धन प्राप्ति के योग बन सकते हैं, जिससे आप कई आर्थिक परेशानियों से बच पाएंगे और भाग्य का साथ आपको पूरी तरह से प्राप्त होगा। इस समय आपकी परेशानियां दूर करने के लिए आपके पड़ोसी आपका साथ देंगे, आपको सहयोग प्राप्त हो सकेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अगर आप किसी प्रोफेशन से संबंध रखते हैं तो ऐसा संभव है कि आपका क्लाइंट आपके कार्य से संतुष्ट न हो। इस समय आपको निराशा हो सकती है, लेकिन इसे आप सकारात्मक रूप में ले सकते हैं और अपनी कमियों को निखारने का प्रयत्न कर सकते हैं, तो इसमें अच्छी सफलता आपको मिलेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो चंद्र ग्रह आपके सप्तम भाव में गोचर करेगा। इस दौरान चूंकि यह भाव विवाह स्थान कहलाता है, इसलिए वैवाहिक जीवन में जीवन साथी से किसी बात को लेकर कहासुनी हो सकती है। इस दौरान आपको समझदारी से व्यवहार करने की आवश्यकता रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कार्य क्षेत्र में सफलता आपको मिलेगी और कैरियर को उम्मीदों के पंख लग सकते हैं। कार्यस्थल पर चीजें आपके अनुसार रहने की संभावना अधिक रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको अपनी सेहत के प्रति थोड़ा सा गंभीर रहने की आवश्यकता रहेगी। विशेष करके बाहर के खान पान पर आप नियंत्रण बनाए रखेंगे तो आपका स्वास्थ्य बेहतर ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर रख करके शुद्ध घी का दीपक जलावें और सूर्योदय के समय एक तांबे के पात्र में जल, गंध, पुष्प, अक्षत लेकर के सूर्य देवता को अर्घ चढ़ावें, गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करें। यथाशक्ति सूर्य नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि शादीशुदा जातक इस समय अपने जीवन साथी के नाम पर कुछ निवेश कर सकते हैं। यह निवेश करना आपके लिए भविष्य में अच्छा साबित होगा। इससे भविष्य में आपको मदद मिल सकेगी और आपके पिता अपने दम पर कोई नया बिजनेस आरंभ कर सकते हैं। उनका यह फैसला आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह समय आपके लिए बहुत ज़्यादा अनुकूल नहीं रहेगा। हालांकि विपरीत परिस्थितियों से लड़ना आपको बखूबी आता है। कार्य क्षेत्र में आपको चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि आपका कोई फैसला आपके सहकर्मियों को पसंद नहीं आए। ऐसे में बेहतर होगा कि आप पहले ही उसकी चर्चा अपने साथियों से कर लें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय ग्रह नक्षत्रों की स्थिति ऐसी है जिनकी वजह से आपके जीवन साथी इस समय अपने प्रेम को प्रदर्शित करेगा और साथ ही आपका ख्याल भी बखूबी रखेगा। इसके बदले में आपको भी अपने जीवन साथी के प्रति स्नेह का भाव प्रदर्शन करना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यवसायी बाधाओं से डटकर आज सामना आपको करना चाहिए। अपने कदम रोकना नहीं चाहिए, अन्यथा सफलता पाने से आप वंचित रह सकते हैं। और कोई शुभ समाचार आपको मिलने के योग है। भाई बंधुओं का सहयोग आपको मिलेगा, उससे आपको अच्छा फायदा मिल पाएगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें, अपनी सेहत को लेकर सतर्क रहें। पैर में किसी प्रकार का इन्फेक्शन आदि होने की संभावना रहेगी। तो आज आपको भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्योदय के समय सूर्य भगवान को एक तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंध, अक्षता और पुष्प लेकर के उससे अर्घ्य चढ़ावे और यथाशक्ति गायत्री महामंत्र का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पारिवारिक जीवन में आपको अच्छे फल मिलने की उम्मीद रहेगी। अगर आपकी माता कामकाजी है तो इस समय उनकी आमदनी में वृद्धि होने के योग रहेंगे, जिसके चलते उनके चेहरे पर मुस्कान बनी रहेगी और शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थी वर्ग को अच्छी सफलता प्राप्त हो सकेगी। मन माफिक फल मिलने की उम्मीद ज़्यादा रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय आपके मन में नए नए विचार या प्लानिंग रहेगी। हालांकि इन विचारों को धरातल पर उतारना इतना आसान आपके लिए नहीं होगा, लेकिन अपनी मेहनत के बल पर आप उन्हें क्रियान्वित करने में सफल भी हो सकते हैं। इस समय शेयर बाजार, जुआ सट्टा, लाटरी लाटरी आदि में पैसा आपको निवेश बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको नुकसान होने की संभावना अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपके संबंधों में गहराई, रिश्तों में मजबूती लाने के लिए अपने प्रिय व्यक्ति या साथी पर विश्वास आपको जताना चाहिए। अगर पार्टनर किसी बात को लेकर आपसे नाराज है तो उसे मनाने की आपको कोशिश भरपूर करना चाहिए।
आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन वैसे आपके लिए सामान्य रहने वाला है। नई ऊर्जा का प्रवाह आपको निजी एवं व्यावसायिक स्तर पर नए कार्यों से जुड़ने के लिए प्रेरित कर सकता है। इससे अच्छी सफलता जीवन में आपको मिलती रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो शारीरिक और मानसिक रूप से थोड़ा सा थकान का अनुभव आप कर सकते हैं। इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए शरीर को पर्याप्त आराम देना आपके स्वास्थ्य के लिए ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर के सामने शुद्ध घी का दीपक जलावें और यथाशक्ति सूर्य देवता की पूजन कर लेवें, गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करें। कर्पूर से उनकी आरती उतारने के पश्चात यथाशक्ति सूर्य भगवान के नाम मंत्रों का भेंट करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अगर आप नौकरी पेशा क्षेत्र से जुड़े हैं तो आपके काम करने की गति आपके साथ काम करने वाले लोगों को आपके खिलाफ कर सकती है, लेकिन स्थिति कैसी भी हो आपको अपने काम से पीछे नहीं हटना चाहिए। इस समय केवल विद्यार्थी वर्ग को नहीं बल्कि इस राशि के हर वर्ग के लोगों का मन भी कुछ न कुछ सीखने को और पढ़ने को लगेगा। आज जिज्ञासु ज़्यादा हो सकते हैं, जिससे भविष्य में आपको कार्य के क्षेत्र में अच्छी उन्नति मिल सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र में सफल परिणाम पाने के लिए जमकर आपको मेहनत करना चाहिए। यह मेहनत शारीरिक मानसिक रूप से होना चाहिए। इस समय भाग्य के भरोसे आपको नहीं रहना चाहिए और कर्म ही आपको करना चाहिए। आपके पड़ोसी वर्ग आपसे आर्थिक मदद की मांग कर सकते हैं। अगर आपकी, आप उनकी मदद नहीं करना चाहते हैं तो पहले से ही अपनी प्लानिंग आप तैयार रखें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी के साथ समय बिताना बेहतर रहेगा। अगर आपके मन में किसी तरह का गिला शिकवा है तो उसे अपने जीवन साथी को जरूर आपको बताना चाहिए, क्योंकि अगर आप उसे न अपने मन में ही रखेंगे तो आपको हमेशा वह परेशान कर सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो करियर में आपका प्रदर्शन उम्दा रहने की संभावना अधिक रहेगी। सफलता मिलने पर विरोधी भी आपके उत्पन्न हो सकते हैं, इसलिए वाद विवाद से बच करके और प्रेमपूर्ण व्यवहार आज आपको करना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें, शारीरिक स्वास्थ्य पहले से आज आपका काफ़ी बेहतर रहेगा। आत्मविश्वास का स्तर भी आज आपका अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर के सामने शुद्ध घी का दीपक जलावे। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें। एक लाल पुष्प की माला अर्पण करें। वस्त्र अर्पण करके गुड़ घी या मिठाई का नैवेद्य अर्पण करें। कर्पूर से उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति सूर्य भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप नई चीजें सीखने के प्रति इस समय उत्सुक ज्यादा रहेंगे। इस राशि के कुछ नौकरी पेशा लोग इस दौरान अपने दिमाग को तरोताजा रखने के लिए अपने मित्रों के साथ मिलकर कहीं घूमने फिरने की प्लानिंग कर सकते हैं। ऐसा करना उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इस दौरान आपके आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी देखने को आपको मिलेगी, जिससे कार्य का स्तर आपका बेहतर रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। दूसरों को सही समय पर भुगतान करें, तभी आप अपनी सेवाओं के लिए समय पर भुगतान पाने की उम्मीद कर सकते हैं। आज सीखें कि छोटे-छोटे अनुग्रह से उत्तमता की जाया कैसे उत्तमता पाई जा सकती है। अपने काम और व्यवहार में आप कुशल बने। अनावश्यक धन व्यय होने की संभावना अधिक रहेगी। खर्चों पर थोड़ा सा नियंत्रण आप रखेंगे तो आप अच्छी सेविंग कर पाएंगे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो शादीशुदा लोगों के लिए यह समय ज़्यादा अनुकूल नहीं रहेगा। इस दौरान आपके माता-पिता और जीवन साथी के बीच किसी भी बात को लेकर कहासुनी हो सकती है, इसलिए घर में तालमेल बनाए रखना आपकी प्राथमिकता आज होना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आप किसी भी प्रकार का कारोबार करते हैं तो आपको अपने क्लाइंट यानी आपके साथ कारोबार करने वाले लोग इस दौरान आपकी सही प्लानिंग और आइडियाज के कारण प्रभावित हो सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य खराब होने की पूर्ण संभावना आज रहेगी, इसलिए बाहर के खान पान पर थोड़ा सा आप नियंत्रण रखेंगे तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जलावे और सूर्योदय के समय एक तांबे के पात्र में शुद्ध जल, गंध, पुष्प, अक्षत लेकर के सूर्य देवता को अर्घ चढ़ावें। सूर्य सूर्य देवता के निमित्त गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करें और यथाशक्ति सूर्य भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि सामाजिक जीवन के लिए समय काफी बेहतर रहने वाला है। आपको सामाजिक स्तर पर किसी ऊंचे पद पर बैठने का अवसर मिल सकता है। लोगों के बीच आप अपनी वाणी का जादू इस वक्त चला सकते हैं। आप विद्या और ज्ञान के बारे में विचार कर सकते हैं। ज्यादा जिज्ञासा रखना आज आपके लिए काफी लाभप्रद रहने वाली है।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। उन लोगों से संपर्क आप करें जिनसे लंबे समय से आपकी बातचीत नहीं हुई है। आपके लिए बदलाव की अवधि रहेगी, लेकिन यह छोटे महत्व महत्वहीन परिवर्तनों की तरह नहीं रहेंगे। जिस तरह से आप अपने सहयोगियों और सहकर्मियों से व्यवहार करते हैं, वो भी इस समय बदल सकते हैं। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन साथी के साथ आज आपका विवाद हो सकता है। ऐसे में आपको अपनी लाइफ पार्टनर को सही से अपनी बात को समझाना चाहिए और उनकी भी बात को आपको समझना चाहिए, उनको महत्व देना चाहिए ताकि बात किसी प्रकार की आगे नहीं बढ़ सके। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो रचनात्मक कार्यों में रुचि रखने वाले लोगों के लिए समय काफी श्रेष्ठ है। धन संबंधी परेशानी से आपको राहत मिल जाएगी, नए लोगों से मिलेंगे और उनसे आपको अच्छा फायदा मिलने के योग रहेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज अनावश्यक यात्राओं को आपको टाल देना चाहिए। अकस्मात यात्रा होने की संभावना ज़्यादा रहेगी, इसलिए आज स्वास्थ्य के को हितकर बनाए रखने के लिए आज यात्रा आपको नहीं करना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जलावें। सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का यथाशक्ति पूजन कर लेवें, लाल पुष्प की माला अर्पण करें, लाल ही वस्त्र चढ़ावें, गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें, यथाशक्ति सूर्य देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपने जीवन साथी के साथ मिलकर घर में शांति और सद्भाव बनाए रखने के लिए किसी धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन कर सकते हैं। इससे आपको अच्छी शांति मिल पाएगी। आपको अपने माता-पिता के कारण छोटी दूरी की यात्रा पर भी जाने के योग बन सकते हैं। इस यात्रा के अचानक योग भी आपके लिए बन सकते हैं और यात्रा से आपको लाभ की भी प्राप्ति हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप याद रखें कि भगवान सबको उतना देता है जितना वो हैंडल कर सके। अगर आपको अधिक चाहिए तो कठिन कामों के लिए आपको तैयार रहना चाहिए, यानी आपको अधिक से अधिक अथक परिश्रम करना चाहिए। किसी बड़ी खुशी या दुख से आपको सामना करना पड़ सकता है। मन की गंदगी या बुरी आदतों को दूर करना अभी आपकी प्राथमिकता ही होना चाहिए। किसी प्रकार की कोई बुरी आदत आपके अंदर है तो उसे आज आपको निकाल देना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपको अपने निजी और व्यावसायिक कार्यों के साथ-साथ अपने जीवन साथी को भी समय देने की आवश्यकता रहेगी।
अपने जीवन साथी को समय देना आपके लिए अच्छा रहेगा। इससे आप दोनों के बीच गलत फहमियां यदि किसी प्रकार की होगी तो वह दूर होगी और आपके संबंधों में गहराई बढ़ेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए शुभ फलदायी रहने वाला है। हर काम में आसानी से सफलता आपको मिल जाएगी। अपनी ऊर्जा को सकारात्मक दिशा में प्रयोग करना आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होगा। कामकाज की दृष्टि से लक्ष्यों तक आसानी से आप पहुंच पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो उत्तम स्वास्थ्य को पाने के लिए आज आलस्य से आपको बचना चाहिए, अन्यथा महत्वपूर्ण कार्यों में भी आपको बाधाएं उत्पन्न हो सकती है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जला करके सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का यथाशक्ति पूजन कर लेवें। वस्त्र चढ़ावे, लाल पुष्प की माला अर्पण करें, गुड़ घी और मिठाई का नैवेद्य अर्पण करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति गायत्री महामंत्र का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि छोटे भाई बहनों के लिए समय अच्छा व्यतीत होगा। इस दौरान आपको साहस में वृद्धि होने की संभावना रहेगी और इस दौरान अच्छे फलों की प्राप्ति आपको हो सकती है। घर में ननिहाल पक्ष से रिश्ते रिश्तेदार आ सकते हैं या किसी अतिथि का आना हो सकता है। उनके आगमन से घर में खुशी का माहौल रहेगा। आप किसी तरह का वाहन या फिर भी कोई नई प्रॉपर्टी आदि खरीदारी का विचार कर सकते हैं। आज खरीदारी करने के लिए दिन आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अपने दिल और विचारों का आदान प्रदान आपको करना चाहिए। खोजबीन, स्वतंत्रतापूर्ण व्यवहार आपको करना चाहिए। साथ ही आज आपको ईमानदारी की आवश्यकता रहेगी। ईमानदारी पूर्वक व्यवहार करने से कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता आपको मिलेगी। अतीत के बारे में सोच करके अपना समय बर्बाद आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि अतीत की कमियां आपको निराश कर सकती है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय आपके लिए जटिल समस्याएं घर में उत्पन्न हो सकती है, लेकिन आपके उत्साह में कोई कमी नहीं रहेगी। यह समय अपने आसपास के लोगों और प्रियजनों की मदद करने के लिए ठीक रहेगा। इससे आपको एक अलग ही अनुभव व पहचान की प्राप्ति होगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अपनी कार्यशैली से वरिष्ठ अधिकारियों, सहयोगियों को प्रभावित आप कर पाएंगे। सहकर्मियों के मध्य आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। धन संबंधी परेशानियों से आपको निजात मिल पाएगी। कारोबार में अच्छा मुनाफा मिलने के योग रहेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज अपनी सेहत का पूरा पूरा ध्यान आपको रखना चाहिए। आज खास करके अपने खान पान पर ध्यान देने की आवश्यकता आपको ज़्यादा ही रहेगी, जिससे आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहे।
तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जलावें, गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करें और एक तांबे के पात्र में शुद्ध जल या गंगा जल, गंध पुष्प अक्षत लेकर के सूर्य देवता को सूर्योदय के समय अर्घ्य चढ़ावे। तीन बार अर्घ्य चढ़ाने के पश्चात यथाशक्ति सूर्य भगवान के नाम मंत्रों का भेंट करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अगर आपके अंदर योग्यता है, नौकरी आदि की तलाश में आप जुटे हैं तो इस संबंध में इंटरव्यू आदि पहले आपने दिए हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभावना रहेगी। अपने भविष्य को लेकर आप खुश दिखाई देंगे। उच्च शिक्षा के लिए किसी अच्छे संस्थान में दाखिला लेने की संभावना रहेगी। यदि आप विद्यार्थी हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी सफलता आपको मिल पाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आप प्रतियोगी परीक्षाओं में सफल हो सकेंगे, वहीं विरोधी भी आपका सामना करने से घबराएंगे, लेकिन फिर भी आपको उनके कुचक्र से आज बचना चाहिए। इस अवधि में आप थकावट और निराशा का सामना भी करेंगे। आप याद रखें कि आदर्शवाद चेतना और विवेक का परिणाम है जो आध्यात्मिकता और विश्वास से मिलता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने निजी संबंध में किसी दूसरे शख्स को आज दखल अंदाजी आपको नहीं करने देना चाहिए, क्योंकि इससे रिश्तों में दरार पड़ सकती है जो आपके दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छा नहीं रहेगा। आपको अपने जीवन में रोमांस करने का अवसर प्राप्त हो सकेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो नौकरी आदि आप करते हैं तो नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे। कोई उलझा हुआ पारिवारिक मसला सुलझने के योग रहेंगे। कामकाज की दृष्टि से आपका जीवन प्रगति के पथ पर आगे रहेगा। कड़ी मेहनत और रचनात्मक कार्यों के साथ आप कार्यों को अंजाम देने से बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपकी सेहत खराब होने की संभावना अधिक रहेगी। पेट से संबंधित छोटी मोटी समस्याएं आपको परेशान कर सकती है, तो आज विशेष करके स्वच्छता का आप ध्यान रखें और नियमित दिनचर्या का आप पालन करें तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जलावें और सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का यथाशक्ति पूजन कर लेवें, वस्त्र अर्पण करें, एक लाल पुष्प अर्पण करें, गुड़ घी और पंचमेवा का भोग अर्पण करके कर्पूर से सूर्य भगवान की आरती उतारें, यथाशक्ति सूर्य भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है मकर। तो मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि लंबे समय से आपने जो सपने देखे थे इस दौरान पूरे होने के योग रहेंगे। आपके संगी साथी की आमदनी में इस दौरान वृद्धि होने की उम्मीद रहेगी या उनकी नई जॉब आदि लगने के योग रहेंगे। अपनी यात्रा को स्थगित आपको नहीं करना चाहिए, बल्कि इसका आनंद आपको लेना चाहिए। यह समय लंबी दूरी के कनेक्शन या संपर्क का सही उपयोग करने का रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके आत्मविश्वास में वृद्धि आप देख सकेंगे। हालांकि आर्थिक मामलों को लेकर आपको इस समय सोच समझ करके आगे बढ़ना चाहिए। इस समय आपका कोई मित्र या रिश्तेदार आपसे पैसे आदि उधार मांगने आ सकता है। उधार आप तभी दें जब आपको पूरा यकीन हो कि पैसे आपके समय पर प्राप्त हो जाएं। आज लाइफ की यदि हम बात करें, अगर नई नई रिलेशनशिप आपकी है तो अपनी भावनाओं को काबू में रखें। रिश्तों में जल्दबाजी आपको नहीं करना चाहिए। जहां तक शादीशुदा जातकों का सवाल है, उन्हें थोड़ा अपने जीवन साथी पर ध्यान देने की आवश्यकता ज़्यादा ही रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अभी लंबी दूरी और विदेशी कनेक्शन, विनिमय और व्यापार सब आपके पक्ष में रहने वाले हैं। आप यात्रा करेंगे जिससे आपको कोई खास अवसर प्राप्त हो सकेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आरोग्य एकदम आपका अच्छा बना रहेगा और आप स्फूर्ति से सब काम कर पाएंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर के सामने शुद्ध घी का दीपक जलावें। सूर्य देवता की यथाशक्ति पूजन कर लेवें, वस्त्र व पुष्प की माला अर्पण करें, पंचमेवा ऋतु फल का भोग अर्पण करके सूर्य देवता की कर्पूर से आरती उतारें। यथाशक्ति सूर्य नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके स्वभाव में परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। अपने बौद्धिक ज्ञान के कारण लोग आपसे राय मशवरा ले सकते हैं। इसके अलावा समाज में आपका रुतबा, आपका सम्मान बढ़ेगा। आपके साहस और आत्मविश्वास में वृद्धि होने की संभावना अधिक रहेगी। इस दौरान आप अपने लंबित कार्यों को पूरा कर पाएंगे और एक विजेता के रूप में उभर करके आप निकलेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको थोड़ी सी परेशानियों का सामना आज करना पड़ सकता है। अगर माताजी किसी कार्य क्षेत्र में काम करती हैं तो उन्हें वहां किसी प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और आपके वैवाहिक जीवन में कुछ परेशानियां खड़ी हो सकती है। आज घर परिवार में तालमेल बनाए रखना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन साथी आज आपके प्रति ज़्यादा ही सतर्क रहेगा। उन्हें किसी भी तरह से नाराज़ करना आपके वैवाहिक जीवन के लिए ठीक नहीं कहा जा सकता है। आपके ससुराल पक्ष का कोई शख्स आपसे आर्थिक मदद करने के लिए इस समय आगे आ सकता है, इसलिए सावधानी पूर्वक आज आपको लेन देन करना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज आपकी आर्थिक स्थिति में मजबूती आएगी। बिजनेस में अच्छा फायदा मिलने के योग हैं, लेकिन अपने काम पर ध्यान लगाना थोड़ा सा मुश्किल आपके लिए हो सकता है। हड़बड़ी दिखाने से आज आपको बचना चाहिए और काम में ध्यान लगाने की कोशिश करें। अपेक्षा के अनुसार परिणाम आपको जरूर मिलेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज अपनी सेहत से आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं। आंख से संबंधित छोटी मोटी समस्याएं आपको हो सकती है। आज विशेष करके स्वच्छता का आप ध्यान रखें और योग ध्यान का सहारा लें तो इससे शारीरिक और मानसिक रूप से आप स्वस्थ बने रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर के सामने शुद्ध घी का दीपक जलावें और यथाशक्ति सूर्य देवता का पूजन कर लेवें। सूर्योदय के समय ही सूर्य देवता को एक तांबे के पात्र में जल, गंध, पुष्प, अक्षत लेकर के तीन बार अर्घ्य चढ़ावें और गायत्री महामंत्र का बैठ करके यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपने आदर्शों और विचारों को दूसरे लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। यह समय उमंग, सच्ची आध्यात्मिकता, बौद्धिक और नैतिक विकास का रहेगा। पिछले वक्त आपके जीवन में कई उतार चढ़ाव आए थे और इस समय आपको अपने स्थायी मूल्यों के बारे में जानकारी मिल पाएगी। आज पुरानी समस्याएं आपकी दूर हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। नौकरी पेशा से जुड़े लोगों को कुछ परेशानियों का सामना आज करना पड़ सकता है। हो सकता है कि इस दौरान कार्य क्षेत्र में टाइमिंग में कोई परिवर्तन आ जाए और आपका कोई काम बिगड़ जाए। इसके साथ ही इस राशि के विद्यार्थी वर्ग के स्वभाव में क्रोध की अधिकता इस समय अधिक हो सकती है, जिससे इनकी एकाग्रता आज प्रभावित हो सकती है। इसलिए अपने क्रोध पर आज आपको नियंत्रण बनाए रखना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने के लिए आपको अपने जीवन साथी को स्वतंत्रता देने की आवश्यकता रहेगी। अगर आप उन पर जबरदस्ती प्रतिबंध लगाने की कोशिश करेंगे तो पास आने के बजाय वे आपसे दूर हो सकते हैं या किसी प्रकार की दरार आप दोनों के बीच पड़ सकती है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, कुछ सुखद समाचार मिलने की उम्मीद आपके लिए ज़्यादा हो सकती है। व्यावसायिक स्तर पर अपनी ओर से भरसक प्रयत्न आपको करना चाहिए, सकारात्मक परिणाम आपको अवश्य मिल सकेंगे। चाटुकारों से, गुप्त शत्रुओं से आज आपको सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज पेशेवर और व्यक्तिगत बदलाव आपके स्वास्थ्य और आहार संबंधी समस्याएं पैदा कर सकते हैं, इसलिए किसी भी प्रकार का बदलाव आज आपको अपने कार्यक्षेत्र में नहीं करना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। तो बैंगनी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में सूर्य देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर को रख करके उन्हें जल से स्नान करावें, वस्त्र आदि चढ़ावें, अच्छे से उनका श्रृंगार करें, गंध पुष्प अक्षत चढ़ावें, लाल पुष्प की माला अवश्य चढ़ावें, गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करने के पश्चात कर्पूर से उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति सूर्य भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।